हेलो फ्रेंद्स मैं हूँ काश्वी आज के इस वीडियो में हम लोग ने बहुत स्पेशल टॉपिक लिया है जो है यह बहुत आसान टॉपिक है तो उससे पहले लाइक कर दो शेक कर दो तो स्टार्ट करते है इस टॉपिक को लेकि सबसे पहला सवाल यह उठता है कि स्टॉपिक पर कैसे कॉंसेंट्रेट करें यह काम बहुत आसान है देखते हैं कैसे करना है सबसे पहले आपको रिलाक्स करना है उसके बाद आपको अपनी बुक लेनी है आप किसी भी सब्जेक्ट की बुक्स ले सकते हो तो फिर बुक लेने के बाद आपको हर दिन दो मिनट उस बुक का एक पीच पढ़ना होगा जब माइंड को बहुत जादा लोड देए अगा, एसे कंवे on canlone कर देता है, जैसे, बहुत जादा लोड दे देता है, तो फिर माइंड, कभी करने को त्यार नहीं होता है, सिर्फ 200 मिनट को ओ हूँ तो बोला है हमने तो, अपनय माइंड मान जाता है, उस काम को करने के लिए कि अगर आप आप गंडा करना चाहते हैं तो फ़र आपको हाबिट बिनानी पड़ेगी हाबि और अगर आप 2 मिनट रोस पढ़ते हैं बुक तो फिर कुछ दिनों बाद अपने प्रिज़र्ल निकल जाते हैं कि आप 2 मिनट और बुक पढ़ना चाहते हैं और यह जो काम है देना चाहिए पढ़ाई पे ध्यान दोगे तभी तो आगे बढ़ पाओगे तो फ्रेंड्स वाच के उपर में ध्यान देना अगर आगे पीछ टाइम हो जाते तो कोई प्रॉब्लम नहीं अगर मैंने ले लिया I will study for five hours हमें बहुत टेंशन हो लग जाती है उसके बाद हम दो मिनिट का ही तो गोल लिया है तो अगर बहुत एजी लिए वो काम हो सकता है नमबर टू आस्ट यॉर्स अपने आप से जो पर्पस है उस काम को करने का वो पूछना है What to do? वो मैं काम क्यों कर रहा हूँ? सबसे पहले अगर मैं एजामपल लेती हूँ What is the purpose to do studies? तो फिर मेरा अंसर हो सकते है Because I want to score good, I want to become the topper डी बी हो सकते है अगर एजामपल लेती हुँ मैं, If I want to do yoga, मेरा आंसर होगा, I want to become fit तो फ्रेंज आज की वीडियो के ले बस इत्ता ही लाइक कर देना, सस्क्राइब पर देना और श्रेय कर देना थांक्स पर वाच्चिंग बाई फ्रेंज